Cross cultural psychology, complex decision making. एक और चीज़ जिसको क्रॉस कल्चरली स्टडी किया गया है वो है कि डिसीजन मेकिंग में कल्चर कैसे इन्फ्लुएंस करता है और क्या कल्चरली लोगों में फ़र्क होते हैं। इसको समझने के लिए पहले बेसिक decision making की थोड़ी सी डेफिनेशन देख लेते हैं। बड़े डिसीजन भी होते हैं और छोटे भी। हम सुबह से ही उठते हैं तो हम छोटे छोटे कई फैसले करते हैं, क्या खाना है, कौन से कपड़े पहनने हैं, कब उठना है, अजान सुनाई दी है, फजर के वक्त उठे ना उठें, आज खाना ही है कि नहीं, हो सकता है दफ्तर में दावत हो तो आप फैसला करें कि मैंने नहीं खाना, किस सड़क से आज काम को जाएं, रास्ते में से कोई चीज़ लेनी है, वगैरह वगैरह। ये छोटे छोटे डिसीजंस हैं। इन सब का मतलब ये होता है कि आपने एक फ़ैसला करना है। कॉग्निटिव साइकोलॉजी ने फ़ैसला करने के मॉडल्स बनाए हैं, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड मॉडल्स बनाए हैं, जैसे कंप्यूटेशनल मॉडल्स होते हैं, ये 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 उसके साथ ये ये ये, तो इसका आप फैसला करते हुए इन सब को किस तरह जोड़ के परम्यूटेशन से इंसान फैसला करता है। ये मॉडल्स जो हैं ह्यूमन decision making को बयान करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं। एक प्रिंसिपल जो है उसको कहते हैं एक्सपेक्टेशन टाइम्स वैल्यू प्रिंसिपल। अगर आप कोई फैसला करने लगते हैं तो पहले आप ये देखते हैं कि ये जो अगर मैं ये करूँगा तो इसमें मेरे लिए ज़ाती तौर पे क्या फ़ायदा है और क्या ये उम्मीद है कि इससे मुझे, मैं इसमें कामयाब हो जाऊँगा, ये ये करने से कामयाबी की तरफ जाऊँगा। मसलन अगर आप ये पढ़ रहे हैं और इसको पढ़ने में आपको लगता है कि एक वैल्यू है और आप ये भी समझते हैं कि आप कामयाब हो जाएंगे इसको समझने में या इसको कंप्लीट करने में, इस रीडिंग को, तो ये एक एक्सपेक्टेशन टाइम्स वैल्यू का प्रिंसिपल है जो कि decision making में पहले पेश किया जाता है शुरू में जब हम ये टॉपिक पढ़ते हैं। लेकिन ये बहुत से डिसीजंस में ये बात इतनी सिंपल नहीं है। मसलन हमें ये पता ही नहीं होता कि हम कोई फैसला कर रहे हैं तो क्या डिसीजन मेकर को ख़ुद पता नहीं होता कि कामयाबी होगी कि नहीं उसमें, तो इसका मतलब है कि ये जो एक्सपेक्टेड सक्सेस है वो तो इसमें से निकल गई। तो अब ये एक सी डी प्राइमर जो है Complex decision making का, वो हम देखते हैं कि क्या है। उसमें पहली बात है कॉम्प्लेक्सिटी, जिसका मतलब ये है कि जो decision making situation है उसमें बहुत सारे वेरिएबल्स हैं, कोई एक फैक्टर नहीं है, ठीक है, और वो सब आपको देखने हैं। दूसरा ये है कि ये जो वेरिएबल्स हैं ये आपस में जुड़े हुए हैं, ये ऐसा है तो ना हो तो ये इस तरह होगा, अगर ये इस तरह होगा तो दूसरा इस तरह होगा। अभी मैं मिसालों से ये बात आपको समझाऊँ।
ये अलग अलग करके इनको आप नहीं देख सकते और इनको एक टाइट नेटवर्क की तरह देखना होता है। तो ये कॉम्प्लेक्सिटी है, पेचीदगी है डिसीजन मेकिंग की, जिसको जिसका मॉडल हमें जब हम पेश करते हैं कि इंसान डिसीजन कैसे करते हैं, फैसले कैसे करते हैं, तो उसको ये देखना होता है कि फ़ैसला कितना पेचीदा है। दूसरा है मल्टीपल गोल्स। जब डिसीजन मेकर जो है उसका एक नहीं बल्कि कई गोल्स या तवक्कुआत या मकासिद होते हैं। मसलन कई दफ़ा उसको अपने फ़ैसले से, सिचुएशन से हल्की सी डिससेटिस्फैक्शन होती है और कई दफ़ा बहुत ज़्यादा होती है। कई दफ़ा इम्प्रूवमेंट लगता है कि हो रही होगी डिससेटिस्फैक्शन के बावजूद, तो आप कुछ करते हैं, लेकिन अगर डिससेटिस्फैक्शन बहुत ज़्यादा भी है लेकिन इम्प्रूवमेंट की कोई सूरत नहीं है, तो फिर आप का जो गोल है वो है क्या, उसको भी देखना पड़ता है कि इम्प्रूवमेंट हो ही नहीं सकती तो आपका गोल क्या है फिर, और आप तब क्या फ़ैसला करेंगे, एक्सेप्ट करना है या कोई उसको चीज़ को बदलने के लिए कुछ करना है। और एक गोल दूसरे गोल के ख़िलाफ़ भी हो सकता है कई दफ़ा। तो ये जो चीज़ है ये एक गोल के हिसाब से है कि एक कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से थी। अब मसलन जैसे सिचुएशन, आपने काम शुरू किया, किसी सिचुएशन को देखा, उस पर फैसला कर रहे थे, सिचुएशन एक जैसी नहीं रहती, ये वेट नहीं करती आपके फैसले का, बल्कि उल्टा ख़राब भी हो सकती है। और इसमें जो आखिरी पॉइंट है वो है ओपेकनेस, यानी कई दफ़ा ट्रांसपेरेंट नहीं होता, ओपेक होता है, नज़र नहीं आ रहा होता आर पार। ये जो एक वेरिएबल का दूसरे पे असर है वो छुपा हुआ होता है या क्लियर नहीं होता कि इसका दूसरी चीज़ पे क्या असर होगा। सिचुएशन को असर्ट करना डिफ़िकल्ट होता है, उसके उससे निपटना या उसको सामने लाना मुश्किल होता है। अब ये जो डिसीजन मेकिंग में इतनी कॉम्प्लेक्सिटी है, इतना उलझाव है और उसके बीच में इतनी अनसर्टेनिटी है, उसकी वजह से एक साइकोलॉजिकल कॉन्सिक्वेंस होता है डिसीजन मेकर पे। टाइम का प्रेशर है, अनसर्टेनिटी का इफ़ेक्ट है कि इससे कुछ फैसला करने से कोई असर होगा कि नहीं, और कोई इसमें आपको नए तरीके से भी सोचना पड़ता है। जो डिसीजंस पहले थे हो सकता है सिचुएशन में वो ना किए जा सकें। अब जैसे एक कॉलेज की स्टूडेंट बॉडी है, उनको इसलिए इलेक्ट किया गया ताकि वो स्टूडेंट्स के मसाइल में उनका साथ दें और उनकी आवाज़ बने, लेकिन आप ये नोटिस करते हैं कॉलेज स्टूडेंट के तौर पे कि वो अपने ज़ाती अगराज़ व मकासद पे चल रहे हैं और कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा रहे स्टूडेंट्स की पूरी जो बॉडी है उसको। तो आप क्या करेंगे और क्यों करेंगे, क्या करेंगे? तमाम चीज़ों को देख के आप अपने लिए करना चाहते हैं, लोगों के लिए करना चाहते हैं, करना है तो इसमें की फिगर्स और प्लेयर्स क्या क्या हैं।
क्या क्या मेजर्स हो सकते हैं जिससे आप इस सिचुएशन को बदल सकते हैं, और इसके एग्जैक्ट स्टेप्स प्लान करने होते हैं, की प्लेयर्स देखने होते हैं, और जब आप उस पर अमल दरामद करते हैं तो फिर आप देखते हैं कि नतीजा क्या निकला है। स्ट्रेटेजिक फ्लेक्सिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप स्ट्रेटजी प्लानिंग करते हैं तो उसको बदलना भी पड़ता है, तो जो फ्लेक्सिबल ना हो वो उसके डिसीजन जो है वो सिचुएशन में इतने इफ़ेक्टिव नहीं होंगे, उनके वो नताइज नहीं हाथ आएंगे। अब इसको देखें कल्चरल कॉन्टेक्स्ट की तरफ। पहले तो ये कि कल्चर्स फ़र्क होते हैं कि वो कितने प्रिडिक्टेबल हैं और प्लानेबल हैं, यानी उनके अंदर प्लानिंग करने की कितनी कैपेसिटी है। कुछ कल्चर जो हैं वो इतने रिजिड होते हैं या कम फ्लेक्सिबल होते हैं कि तो वो फिर प्रिडिक्टेबल ज़्यादा होते हैं, जबकि जो प्लानेबिलिटी होती है उसका मतलब ये है कि इसमें बड़ी गुंजाइश है कि आप चीज़ों को बदलने के लिए कोई प्लानिंग करें, नए नए रास्ते इख्तियार करें। दूसरा जो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट है वो एक्सपोजर का है। कुछ कल्चर जो कलेक्टिविस्ट हैं उनमें बच्चों को नए तरीक़ों से सोचने या ख़ुद फैसला करने की इतनी गुंजाइश नहीं होती, तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग में इतने ट्रेन नहीं होते। इंडिविजुअलिस्टिक कुछ कल्चर्स हैं उनमें बहुत एक्सपोजर रहता है कि तुम सोचो क्या करना है, तुम खुद कर लो, देखो कैसे करना है इसको, और बच्चा जब डिसीजन करता है तो उसको इनकरेज किया जाता है। तो ऐसे कल्चर में जो है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग बेहतर होती है। और तीसरा है power distance and social hierarchy, जहाँ पे मर्तबे का ख्याल रखना ज़रूरी हो कि फ़ैसला किसी बड़े ने करना है या अथॉरिटी फिगर ने करना है, और जिस अथॉरिटी फिगर ने करना है उससे हमारा पावर डिस्टेंस बहुत है, हमारी पावर कम है, उसकी पावर ज़्यादा है। तो कुछ कल्चर्स जिनमें पावर डिस्टेंस और सोशल हायरार्की को बहुत ज़्यादा अहमियत है, वहाँ पे भी डिसीजन मेकिंग के अंदर ये वाले फैक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स जो बहुत ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक हैं वो प्रमोट करते हैं इंडिपेंडेंस और सेल्फ रिलायंस, अपने ऊपर भरोसा करो और आज़ादाना फैसला करो। जो हाईली कलेक्टिविस्ट कल्चर्स हैं वो वैल्यू सिस्टम उनका प्रमोट करता है कि वो ओबीडियंट हों, फर्मा बरदार हों, जैसे सब कर रहे हैं, जैसे नॉर्म्स हैं, जैसे जो कहा जा रहा है वही करें, और इन ग्रुप जो है उनका उसके नॉर्म्स के मुताबिक। तो हम बहुत हद तक कलेक्टिविस्ट हैं, लेकिन हमारे अंदर ही इंडिविजुअलिस्टिक फैमिलीज़ के सब कल्चर भी पाए जाते हैं। हाई पावर डिस्टेंस कल्चर्स जो हैं वो कंट्रोल स्पैन जो है ना वो इंडिविजुअल्स का कम कर देते हैं, वो बहुत ज़्यादा असरअंदाज नहीं हो सकते इन लोग। और हायरार्की भी क्योंकि होती है तो इससे इंडिविजुअल डिसीजन मेकिंग, मेरे फ़र्द का जो फैसला करने का इख्तियार और सलाहियत है वो बहुत हद तक हैम्पर होती है, रुक जाती है, उसमें रुकावट पैदा होती है। लोअर पावर डिस्टेंस, जब पावर का इतना डिस्टेंस नहीं है, लोगों में इख्तियारात में बहुत फ़र्क नहीं है, वहाँ पे लोग ज़्यादा असर्टिव होती हैं और वहाँ पे कंट्रोल ओरिएंटेड स्ट्रेटजीज, चीज़ों को कंट्रोल करके बदलने वाली स्ट्रेटजीज जो हैं वो ज़्यादा काम आती हैं।